नमस्कार, आज की खेल पत्रिका लेकर हाजिर हूं मैं प्रीति छड़ीदार। श्रोताओं, दक्षिण अफ्रीकी क्रिकेट टीम इन दिनों भारत के दौरे पर है। इस दौरे का पहला टी ट्वेंटी मैच 15 सितंबर को बारिश की वजह से रद्द हो गया था। सीरीज का दूसरा टी ट्वेंटी मैच कल यानी 18 सितंबर को मोहाली के I S Bindra cricket stadium में खेला जाएगा। तीन टी ट्वेंटी और तीन टेस्ट मैचों के इस दौरे का ये दूसरा टी ट्वेंटी मैच दोनों ही टीमों के लिए अहम बन चुका है, जिसमें दोनों ही टीमें जीत के इरादे से उतरेगी। इस दौरे पर भारतीय टीम की संभावनाओं पर और बातचीत के लिए आज हमारे साथ हैं वरिष्ठ खेल समीक्षक आलोक चतुर्वेदी। आपसे मुलाकात कर रहे हैं प्रसारण कर्मी शुभम् तिवारी।
साथियों, दक्षिण अफ्रीकी क्रिकेट टीम का भारतीय दौरा शुरू हो चुका है, जहां उसे भारतीय क्रिकेट टीम के साथ तीन टी ट्वेंटी मैच और तीन टेस्ट मैच खेलने हैं। हम जानते हैं कि तीन टी ट्वेंटी मैचों में से पहला टी ट्वेंटी मैच रविवार को पंद्रह तारीख को बारिश की भेंट चढ़ गया और दूसरा टी ट्वेंटी मैच कल उसे मोहाली में भारत के साथ खेलना है। इस टी ट्वेंटी मैच के और इस टेस्ट मैच के भारतीय क्रिकेट में क्या महत्व है, इस पर हम बातचीत करेंगे आलोक चतुर्वेदी जी से। आप वरिष्ठ खेल समीक्षक तो हैं ही, आप एक प्रख्यात अंतर्राष्ट्रीय कमेंटेटर भी हैं। आलोक जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे स्टूडियोज में।
नमस्कार शुभम जी और नमस्कार श्रोताओं।
सबसे पहले हम आपसे यही जानना चाहते हैं कि वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप सामने आने वाली है 2023 में, जिसकी प्रक्रिया शुरू हो चुकी है, और टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप अगले साल अक्टूबर नवंबर में ऑस्ट्रेलिया में होने वाला है, और यही दोनों सीरीज हम खेलने वाले हैं, वनडे सीरीज इस दौरे में नहीं है। कितना महत्वपूर्ण दौरा है ये आपकी नज़र में?
देखिए, निश्चित रूप से बहुत ही महत्वपूर्ण दौरा है ये, क्योंकि जैसा कि आपने जिक्र किया कि 2023 में जो है वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप खेली जानी है और आ, आ, साउथ अफ्रीका एक मजबूत टीम है।
जी।
ये बात अलग है कि जो वर्ल्ड कप में उनकी परफॉर्मेंस जो है बहुत साधारण रही, लेकिन यहाँ वो इस बार वनडे मैच खेलने नहीं आए, तीन टी ट्वेंटी और तीन टेस्ट मैच खेलने आए हैं।
हम्म।
तो उस नज़रिए से अगर देखें तो भारत के लिए भी बहुत महत्वपूर्ण होगा ये, क्योंकि भारतीय टीम टॉप टेस्ट टीम रही है पिछले वर्षों में, और दक्षिण अफ्रीका ऐसी टीम है जिसके पास हमेशा ही high quality batsman, high quality fast bowlers ये रहे हैं।
जी। हम्म।
तो एक स्ट्रांग अपोजिशन से जब मुकाबला होता है तो आप का भी गेम लिफ्ट होता है। तो मैं ये महसूस करता हूँ कि ये जो साउथ अफ्रीका से तीन टेस्ट मैच हैं ये बहुत अच्छे होंगे और भारतीय टीम निश्चित रूप से एक इसको अपॉर्चुनिटी भी देखेगी कि वो वर्ल्ड जो टेस्ट चैंपियनशिप है उसके लिए अपनी पोजीशन को अच्छी बनाए।
और मज़बूत कर सके, जी।
जहाँ तक शुभम जी टी ट्वेंटी का प्रश्न है, जैसा कि आपने पूछा कि अगले ऑस्ट्रेलियन समर में अक्टूबर नवंबर ट्वेंटी तो ये एक साल का जो समय है ये बहुत ज़्यादा अब समय नहीं रह गया है टी ट्वेंटी के वर्ल्ड कप के लिए।
अक्टूबर नवंबर दोनों में, जी। हम्म। हम्म।
और जैसा हमने भी देखा कि जिस तरह से भारतीय टीम ने यंगस्टर्स को अब मौका देना शुरू कर दिया है, वो फास्ट बॉलर हों चाहे बैट्समैन हों, तो उससे ये पता लगता है कि जो एक्सपेरिमेंटेशन का दौर है वो चालू हो गया है।
मौका देने शुरू कर दिए हैं। हम्म।
मेरे ख्याल है हमने हमारे जो दो टॉप स्पिनर हैं चहल और यजवेंद्र चहल और कुलदीप यादव, उनको भी शायद हमने मौका नहीं दिया है कि हम चाहते हैं कि हमारी जो बेंच स्ट्रेंथ है उसको हम टेस्ट करें और फिर हम धीरे धीरे जो है अपना वर्ल्ड कप के लिए कॉम्बिनेशन तैयार करें।
जी। हम्म। कुलदीप यादव। बिल्कुल। उसको टेस्ट कर लिया जाए।
तो मेरा ख्याल है निश्चित रूप से जो दक्षिण अफ्रीका की टीम भारत आई है वो एक बहुत महत्वपूर्ण दौरा है।
हम्म।
और ये थोड़ी सी निराशा की बात रही कि रविवार को जो है वो धर्मशाला धर्मशाला की विकेट भी अच्छी विकेट है, थोड़ी फास्ट विकेट है, और अगर ये मैच होता तो दिलचस्प होता और अच्छी क्रिकेट देखने को मिलती।
मैच बारिश की भेंट चढ़ गया, जी। हम्म हम्म। बिल्कुल, हम उम्मीद करते हैं कि मोहाली में जो मैच होने वाला है वो मैच पूरा हो पाएगा और हमें कोई ना कोई परिणाम देखने को मिलेगा। आलोक जी, जैसा आपने कहा कि दक्षिण अफ्रीका टीम हमेशा से एक खतरनाक टीम रही है, अच्छे बॉलर्स के पास रहे हैं, अच्छे बैट्समैन उसके पास रहे हैं, अच्छे फील्डर्स उसने दिए हैं विश्व क्रिकेट को। आ, लेकिन अगर हम आ, ये दौरा छोड़ दें, उनके आईसीसी टूर्नामेंट्स को छोड़ दें जहां वो बहुत अच्छा करने के लिए नहीं जाने जाते हैं, तो वो टेस्ट मैचेस में, वनडे में, टी ट्वेंटी में, तीनों ही फॉर्मेट में बहुत अच्छा खेलते हैं। लेकिन इस बार जो टीम इनकी आई है बहुत इनएक्सपीरियंस लग रही है। चार प्लेयर डेब्यू कर रहे हैं इस बार, कुछ प्लेयर इंजरी के कारण नहीं है, डेल स्टेन नहीं है, कप्तान खुद नहीं है टी ट्वेंटी में, फाफ डू प्लेसिस नहीं है। तो क्या आपको लगता है कि ये टीम भारतीय टीम को, जो कि अपने घर में बहुत मजबूत स्थिति में रहती है, चुनौती दे पाएगी?
देखिए शुभम, जो टी ट्वेंटी का क्रिकेट का फॉर्मेट है वो सबसे इंस्टेंट फॉर्मेट है।
जी।
इसमें रॉ टैलेंट जो है वो बहुत मैटर करता है और इसमें हर एक प्लेयर को एक मौका मिलता है।
हम्म।
तो मुझे ऐसा लगता है कि टी ट्वेंटी में शायद एक्सपीरियंस उतना मैटर नहीं करता जितना कि वो टेस्ट मैचेस में करता है, कुछ हद तक वनडे इंटरनेशनल्स में भी करता है, क्योंकि 20 ओवर खेलना और 50 ओवर खेलना, और भी टेस्ट मैच में 50 ओवर से ज़्यादा की इनिंग्स हो ही जाती है, दो बार खेलना।
वनडे में भी करता है, बिल्कुल, बहुत अंतर होता है। हम्म।
तो ये जो T twenty it's all about raw talent. मुझे ऐसा लगता है कि साउथ अफ्रीका की टीम, जैसे आपने कहा चार खिलाड़ी डेब्यू कर रहे हैं, वो पेपर पे इनएक्सपीरियंस ज़रूर है, पर मुझे ऐसा लगता है कि हम उसको बहुत हल्के से नहीं आंक सकते, निश्चित रूप से भारत को होम एडवांटेज है और टी ट्वेंटी फॉर्मेट है तो भारत की टीम ऑन पेपर और हर तरह से साउथ अफ्रीका से बेहतर टीम नज़र आ रही है।
हम्म। मज़बूत नज़र आ रही है।
लेकिन मुझे तब भी लगता है कि ये टी ट्वेंटी जो अब जो दो होंगे, ये अच्छे होंगे और दोनों टीमों को एक अपॉर्चुनिटी होगी कि आप अपने कॉम्बिनेशंस को जो है थोड़ा सा ट्राई करना शुरू कर दें।
हम्म।
और दक्षिण अफ्रीका के जो कप्तान है टी ट्वेंटी में, उनके wicket keeper Quinton de Kock, ये बड़े प्रोलिफिक बैट्समैन।
हम्म। जी।
कई बार ऐसा लगता है इनको देख करके, इनकी कीपिंग, इनकी बैटिंग, कि शायद ये दुनिया के one of the most underrated players में है।
हम्म।
वो बड़ा कमाल करते हैं, बल्ले से बड़ी लंबी लंबी पारियां खेलते हैं हर एक फॉर्मेट में।
हर एक फॉर्मेट में।
बड़ा ज़बरदस्त उनका ये टैलेंट है कि हर फॉर्मेट में वो बड़े प्रोलिफिक स्कोरर हैं और बड़े स्कोर्स बनाते हैं। तो ये देखना बहुत दिलचस्प होगा कि वो टी ट्वेंटी में अभी कप्तान बने हैं कि उनका कैसा परफॉर्मेंस रहता है।
जी।
और मुझे लगता है कि थोड़े अंडररेटेड रहे हैं ये इन सालों में, इनकी परफॉर्मेंस ज़बरदस्त रही है लेकिन इनकी चर्चा कम होती है।
बिल्कुल, हमें ये भी ध्यान रखना होगा कि जो दक्षिण अफ्रीका के प्लेयर्स हैं वो आईपीएल में कितना अच्छा परफॉर्म करते हैं और आईपीएल में उनको ये एक्सपोजर मिल जाता है भारतीय ग्राउंड्स का,
तो वो एक्सपीरियंस जो है और वो एक्सपोजर उनको इस टी ट्वेंटी सीरीज में काम आएगा।
बहुत काम आएगा। जी, हम आगे बात करें और टी ट्वेंटी में हमारी टीम के कॉम्बिनेशन पर बात करें।
जी
मिडिल ऑर्डर जो है हमारा सेटल नहीं लगता है, वनडे में भी, टी ट्वेंटी में भी, टेस्ट में तो हम सेटल्ड हैं, ओपनिंग को छोड़ दें तो उस पर भी हम बात करें आगे। तो टी ट्वेंटी में मिडिल ऑर्डर क्या आप सोचते हैं होना चाहिए? श्रेयस अय्यर हमारे पास है, मनीष पांडे हमारे पास हैं।
मेरा ख्याल है इन दोनों खिलाड़ियों को हमें रखना चाहिए।
हम्म।
आप देखिए दोनों खिलाड़ी हमारे वर्ल्ड कप की टीम में नहीं थे, हालांकि वो पचास ओवर का मैच होता, और हमने देखा कि हमारा नंबर फोर फाइव सिक्स बड़ा डामाडोल रहा और यही वजह थी कि हम जो सेमीफाइनल भी हारे, कि आप देखिए कि एक स्टेज के बाद जब चार विकेट गिर गए थे तो सिक्स सेवन एट ने रन्स कर दिए विश्व कप में सेमीफाइनल में, पच्चीस पे शायद चार हो गए थे।
जी। हम्म। हम्म। जी। बिल्कुल।
लेकिन आप देखिए जब नंबर फाइव दिनेश कार्तिक आए तो वो टिक नहीं पाए विकेट पे। और उसके पहले भी आप देखें तो इस सब हमने ट्राई किए, लेकिन जो हम फाइनली टीम लेके गए उसमें भी एक अनसर्टेनिटी थी कि हमारा मिडिल ऑर्डर स्टेबल नहीं है।
हम्म।
मेरा ख्याल है हमारे सेलेक्टर्स को जो विश्व कप सेमीफाइनल में जिस तरह से हमारे पूरा टूर्नामेंट अच्छा खेले, करीब सवा डेढ़ महीने तक इतने मैचेस हम इतना हमने डोमिनेट किया, वन ऑफ मैच।
जी। बिल्कुल। वन ऑफ मैच था वो भारतीय टीम के लिए।
और जो ऐसा कि हमारे कप्तान ने भी कहा कि हम एक घंटे की खराब क्रिकेट में हमारी पूरी चार साल की जो मेहनत थी वो बेकार हो गई।
जी। मेहनत थी, धुल गई।
तो मुझे लगता है ये सेलेक्टर्स के लिए एक बड़ा गंभीर मुद्दा है कि हम अपने मिडिल ऑर्डर को हर तरह से सेटल करें। टेस्ट मैचेस में रहाणे हैं, पुजारा हमारा मिडिल ऑर्डर काफ़ी संभला हुआ है, कोहली खुद हैं। टेस्ट मैचेस में मैं शुभम जी महसूस करता हूं कि हमारे हर तरह के कॉम्बिनेशंस बड़े सेटल्ड हैं। वो हमारी बैटिंग हो, बैटिंग ऑर्डर हो, चाहे हमारी फास्ट बॉलिंग हो, चाहे हमारी, हमारा स्पिन डिपार्टमेंट हो, यहाँ तक कि फील्डिंग भी हमारी बहुत ज़बरदस्त हो।
बहुत अच्छी।
यही वजह है कि हमने इतिहास में पहली बार ऑस्ट्रेलिया को ऑस्ट्रेलिया में हराया पिछले सीज़न में। पर जहाँ तक टी ट्वेंटी और ओडीआई की बात है, ये अभी भी हमारी जो समस्या है वो अभी हम हल नहीं कर पाए हैं।
हम्म।
और मेरा ख्याल है कि श्रेयस अय्यर और मनीष पांडे, ये काफ़ी हद तक जो है ये उत्तर है उस प्रश्न का समस्या के समाधान के लिए शुभम जी।
इस समस्या को उत्तर दे सकते हैं, जी।
तो ये मतलब जो है ज्वलंत विषय है और इस पे काम करना होगा।
बिल्कुल, आपने कहा कि टेस्ट मैचों में हम सेटल नज़र आते हैं कॉम्बिनेशन में, लेकिन फिर भी एक कमी टेस्ट मैच में अभी भी लग रही है कि ओपनिंग कॉम्बिनेशन मुरली विजय के जाने के बाद से हम तलाश रहे हैं अभी भी। और अभी एक स्टेटमेंट भी आया है कि शायद रोहित शर्मा को टेस्ट मैच में भी ट्राई किया जा सकता है टेस्ट मैच में।
जी हाँ जी हाँ जी हाँ।
कैसा आ, सोचते हैं आप इस बारे में, ओपनिंग कॉम्बिनेशन के बारे में और रोहित शर्मा विकल्प होने के बारे में?
आपने यकीनन ये ठीक कहा कि मुरली विजय जब तक थे तब तक थोड़ा एक सेटल्ड हमारा ओपनिंग पेयर रहता था और चिंता वाली बात नहीं थी।
दिखता था।
लेकिन मयंक अग्रवाल ऑस्ट्रेलिया गए मेरा ख्याल है आखिरी के दो टेस्ट मैचेस में लास्ट सीजन में बहुत अच्छा खेले।
बिल्कुल, और बहुत अच्छा खेला उन्होंने।
अब शायद के राहुल को इन्होंने टेस्ट मैचेस की टीम में भी इन्होंने नहीं लिया है।
हाँ।
तो आप यकीनन आपने ठीक कहा कि जो टेस्ट मैचेस में भी थोड़ा सा ओपनिंग स्लॉट है, लेकिन टेस्ट मैचेस में मैंने ये देखा है कि आपको दो पारियां मिलती हैं और आप गेम की पेस को भी स्लो कर सकते हैं।
हम्म। हम्म।
तो मेरा ख्याल है वो समस्या भी हमारी हल हो जाएगी। और जहां तक आपने रोहित शर्मा की बात की, देखिए व्हाइट बॉल क्रिकेट और रेड बॉल क्रिकेट में फ़र्क है।
हम्म।
जो व्हाइट बॉल है वो शुरू में बहुत स्विंग होती है, लेकिन जो रेड बॉल है, जो लाल गेंद है, वो अगर कंडीशंस अच्छी हैं और आउटफील्ड ग्रीन है और बॉल की शाइन बनी रहती है, तो वो जो रेड बॉल है वो एक अलग ब्रांड ऑफ क्रिकेट है।
जी।
रोहित शर्मा अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में 2007-8 में आए थे, मुझे अच्छे से याद है, उस साल भारत ने ऑस्ट्रेलिया में ट्राई सीरीज भी खेली थी और उनका बहुत अच्छा योगदान रहा था।
जी। बिल्कुल।
जहां तक व्हाइट बॉल का क्रिकेट है, मेरा ख्याल है वो शायद अनआर्गुएबली बेस्ट प्लेयर ही होंगे, मैं तो ये कह सकता हूँ, आंकड़े भी मुझे लगता है उस बात को सपोर्ट करेंगे।
हम्म जी।
लेकिन रोहित शर्मा के माइंडसेट को सभी को मिलकर, बैटिंग कोच को, रोहित शर्मा खुद कैप्टन, उनको ये थोड़ा सा और ढालना पड़ेगा और ये कहना पड़ेगा कि आप में इतनी टैलेंट है, इंटरनेशनल एक्सपीरियंस है और टन्स ऑफ रन्स हैं आपके वनडे में और टी ट्वेंटी में, तो आप टेस्ट मैच में अगर अपने को थोड़ा सा अप्लाई करें और थोड़ा टिक के खेलें, बहुत जल्दी शॉट्स ना खेलें, जब आई इन हो जाए।
हम्म। उस फ्रेम में ढालना पड़ेगा। हम्म। हम्म।
और मुझे ऐसा लगता है कि अगर इस पर काम किया जाए और रोहित शर्मा खुद भी थोड़ी मेहनत करें तो वो अच्छे ओपनर बन सकते हैं।
आलोक चतुर्वेदी जी, बहुत अच्छी जानकारियां आपने दक्षिण अफ्रीका के भारतीय दौरे पर हमें दी हैं और हम उम्मीद करते हैं कि जो बचे हुए दो टी ट्वेंटी मैच हैं और जो तीन टेस्ट मैचेस हैं उन्हें जीतकर भारतीय टीम टी ट्वेंटी विश्व कप जो अगले साल होने वाला है ऑस्ट्रेलिया में उसकी तैयारियां मजबूत कर ले और जो वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप दो में होने वाली है, उसके लिए ज़्यादा से ज़्यादा पॉइंट इकट्ठे करते हैं।
निश्चित रूप से, निश्चित रूप से।
आकाशवाणी आने के लिए और हमें इतनी अच्छी जानकारी देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद।
साथियों, हमारे देश की बेटियां अंतर्राष्ट्रीय पटल पर सफलता के नित नए कीर्तिमान स्थापित कर रही हैं। फिर चाहे वो पीवी सिंधु हो, साइना नेहवाल हो, साक्षी मलिक, दीपा कर्माकर हो या फिर मुस्कान किरार, हर्षिता तोमर हो। इन बेटियों की उपलब्धियों पर केंद्रित वार्ता लेकर आ रहे हैं मनीष गजभिये।
25 अगस्त 2019 को स्विट्जरलैंड के शहर बासेल में भारत की गोल्डन गर्ल पीवी सिंधु ने बैडमिंटन विश्व चैंपियनशिप 2019 के फाइनल में दुनिया की चौथे नंबर की खिलाड़ी जापान की नोजोमी ओकुहारा को हराकर बैडमिंटन चैंपियनशिप में पहली बार स्वर्ण पदक जीत एक नया इतिहास रचा। विश्व रैंकिंग में पांचवें पायदान पर काबिज पीवी सिंधु ने नोजोमी ओकुहारा को सीधे गेमों में 21-7, 21-7 से पराजित किया। यह मुकाबला लगभग सैंतीस मिनट तक चला। उन्होंने विश्व बैडमिंटन चैंपियनशिप के क्वार्टर फाइनल मुकाबले में चीनी ताइपे की ताई जू यिंग को एक घंटे ग्यारह मिनट के कड़े मुकाबले में पराजित कर अपना लगातार पांचवा विश्व स्पर्धा पदक पक्का किया। वे दूसरे क्रम की ताई जू यिंग से 12-21, 23-21, 21-19 से जीती। सेमीफाइनल में चीन की दीवार चेन यूफेई को 21-7, 21-14 से हराकर सबको उन्होंने चकित किया। 2014 व 2015 में कांस्य, 2017 व 18 में रजत के बाद इस साल स्वर्ण हासिल करने वाली वह दुनिया की चौथी व पहली गैर चीनी खिलाड़ी बन गई है, जिन्होंने विश्व स्पर्धा में तीनों पदक हासिल किए। उनकी इस सफलता से पूरे देश में खुशी की लहर है। वर्ष 2016 के रियो डी जेनेरियो में आयोजित ओलंपिक में भी उन्होंने रजत पदक जीता था। तब भी उन्होंने भारतीय बैडमिंटन का एक नया इतिहास लिखा था। यह सफलता उन्होंने अपने कोच पुलेला गोपीचंद के सानिध्य में हासिल की, जो वाकई काबिले तारीफ है। उनकी इस फॉर्म से उन्होंने 2020 के टोक्यो ओलंपिक में भारत के स्वर्ण पदक जीतने की उम्मीदों को बरकरार रखा है। इससे पहले बैडमिंटन चैंपियनशिप में भारत के लिए महिला और पुरुष वर्गों में से अब तक किसी ने गोल्ड मेडल नहीं जीता है। इसीलिए पीवी सिंधु की यह उपलब्धि खेल जगत के लिए खास मायने रखती है। पीवी सिंधु की निरंतर सफलताओं ने उन्हें भारत के खेल इतिहास का सर्वाधिक प्रतिष्ठित महिला खिलाड़ी के क्रम में शीर्ष पर पहुंचा दिया। खेल जगत की इस गोल्डन गर्ल पर पूरे देशवासियों को नाज है। पीवी सिंधु की तरह भारत की पूर्वोत्तर राज्य आसाम के ग्रामीण अंचल से आई 19 वर्षीय बालिका हिमा दास ने भी एथलेटिक्स में एक नई उम्मीद की किरण जगाई है। वो IAAF world under 20 athletics championship के 400 मीटर दौड़ स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला खिलाड़ी है। हिमा ने 400 मीटर की दौड़ मात्र इक्यावन दशमलव चार छह सेकंड में पूरी की और स्वर्ण पदक अपने नाम किया। 2019 में हिमा ने पहला गोल्ड मेडल 2 जुलाई को पोजनान एथलेटिक्स ग्राउंड प्रिक्स में 200 मीटर रेस में जीता था। इस रेस को उन्होंने तेईस दशमलव छह पाँच सेकंड में पूरा कर गोल्ड जीता था। 7 जुलाई 2019 को पोलैंड में कुटनो एथलेटिक्स मीट के दौरान 200 मीटर रेस को हिमा ने 23.97 सेकंड में पूरा करके दूसरा गोल्ड मेडल हासिल किया था। 13 जुलाई 2019 को हिमा ने चेक रिपब्लिक में हुई क्लांदो मेमोरियल एथलेटिक्स में महिलाओं की 200 मीटर रेस को 23.43 सेकंड में पूरा कर फिर से तीसरा गोल्ड मेडल हासिल किया था। 19 साल की हिमा ने बुधवार को 17 जुलाई 2019 को चेक रिपब्लिक में आयोजित ताबोर एथलेटिक्स मीट के दौरान महिलाओं की 200 मीटर रेस को 23.25 सेकंड में पूरा कर चौथा गोल्ड मेडल अपने नाम किया। हिमा ने चेक गणराज्य में ही शनिवार को 20 जुलाई 2019 को 400 मीटर की स्पर्धा दौड़ में बावन दशमलव शून्य नौ सेकंड में जीत हासिल की। हिमा ने जुलाई माह में मात्र 19 दिनों के भीतर पांच स्वर्ण पदक अपने नाम किए, जो अपने आप में एक कीर्तिमान है। अगले साल जापान में होने वाले ओलंपिक में हिमा दास ने पदक की उम्मीदों को बरकरार रखा है और उम्मीद है कि अगले साल ओलंपिक में भारत अपना श्रेष्ठ प्रदर्शन कर पदक तालिका में विश्व पटल पर अपनी एक अनूठी छाप छोड़ एक नया कीर्तिमान रचेगा।
और अब वक्त है हमारे नियमित क्रम साप्ताहिक खेल समीक्षा का, जिसमें हम समेटते हैं मुख्य खेल हलचलों को। तो आज की खेल समीक्षा के साथ हैं खेल समीक्षक मोहम्मद शाहिद।
दोस्तों नमस्कार, सभी श्रोताओं का बहुत बहुत स्वागत है। आइए सबसे पहले क्रिकेट वर्ल्ड के बारे में जानते हैं। भारत के वेस्टइंडीज के सफल दौरे के बाद जहां भारत सभी फॉर्मेट में अनबीटन रहा है और वेस्टइंडीज के होम सॉइल पर शानदार प्रदर्शन करके वेस्टइंडीज को क्लीन स्वीप किया। अब अगली श्रृंखला दक्षिण अफ्रीका के साथ होनी है। भारत मेजबानी कर रहा है। सही मायने में अब भारत की कड़ी परीक्षा है, क्योंकि मेजबानी भारत की होगी। दूसरी ओर दक्षिण अफ्रीका की टीम कॉम्पैक्ट टीम है। उनकी टीम में जबरदस्त तेज गेंदबाज हैं। उनके समक्ष खेलना हर खिलाड़ी के लिए एक बड़ी चुनौती होगी। विराट कोहली एंड कंपनी अब दक्षिण अफ्रीका के साथ लंबा सेशन खेलने वाली है, जिसकी शुरुआत 15 सितंबर से टी ट्वेंटी मुकाबलों से हो चुकी है। भारत की अगुवाई सभी फॉर्मेट में कप्तान विराट कोहली ही करेंगे, जबकि दक्षिण अफ्रीका के टी ट्वेंटी कप्तान क्विंटन डी कॉक होंगे, जो टीम के विकेटकीपर भी हैं, और टेस्ट की कप्तानी फॉफ डू प्लेसिस करेंगे। दूसरा टी ट्वेंटी मुकाबला 18 सितंबर को मोहाली और तीसरा टी ट्वेंटी मुकाबला 22 सितंबर को बेंगलुरु में होगा। दूसरी ओर हम टेस्ट मैचेस की बात करें तो टेस्ट की शुरुआत 2 अक्टूबर से विशाखापट्टनम से हो रही है। एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय मुकाबले खेलने के लिए दक्षिण अफ्रीका की टीम मार्च 2020 में भारत दोबारा लौटेगी।
भारत की युवा अंडर 19 टीम ने सातवीं बार एशिया कप पर कब्जा कर लिया है। फाइनल मुकाबला बांग्लादेश के विरुद्ध खेला गया। इस रोमांचक मुकाबले में भारत के गेंदबाजों ने सदी हुई गेंदबाजी करते हुए बांग्लादेश को नेल बाइटिंग मैच में पांच रन से हरा दिया और इस खिताब को सातवीं बार भारत के नाम किया। वास्तव में यह फाइनल मुकाबला लो स्कोरिंग मुकाबला था। भारत ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करते हुए बत्तीस दशमलव चार ओवर में 106 रन बनाए और पूरी टीम आउट हो गई। जवाबी पारी खेलने उतरी बांग्ला की टीम भारत की पैनी गेंदबाजी के समक्ष नतमस्तक हो गई और मात्र 100 रन पर पूरी टीम बंडल आउट हो गई। इस मुकाबले में बाएं हाथ के स्पिनर अथर्व का दबदबा रहा। उन्होंने पांच विकेट लेकर भारत को जीत दिला दी और वो प्लेयर ऑफ द मैच बन गए। उन्होंने टूर्नामेंट के चार मैचों में 12 विकेट हासिल किए। लंदन के ओवल मैदान पर एशेज सीरीज का अंतिम मुकाबला इंग्लैंड के पक्ष में चला गया। इंग्लैंड ने शानदार प्रदर्शन करते हुए ऑस्ट्रेलिया को 135 रनों से परास्त कर दिया और सीरीज दो दो से बराबर कर ली। हालांकि ट्रॉफी ऑस्ट्रेलिया के पास ही रहेगी। इस एशेज सीरीज में स्टीव स्मिथ ने काफी दमखम दिखाया और अपनी बैटिंग का बेमिसाल प्रदर्शन किया और एशेज सीरीज को ऑस्ट्रेलिया को दिलवा दिया। स्टीव स्मिथ ने इस एशेज सीरीज में कुल सात सौ चौहत्तर रन बनाए और छाए रहे। बांग्लादेश में त्रिकोणी टी ट्वेंटी सीरीज खेली जा रही है, जिसमें बांग्लादेश, अफगानिस्तान और जिम्बाब्वे की टीमें भाग ले रही हैं। बहुत ही रोमांचकारी मुकाबले खेले जा रहे हैं। फाइनल मुकाबला 24 सितंबर को खेला जाएगा। एक टी ट्वेंटी मुकाबला जो अफगानिस्तान और बांग्लादेश के बीच खेला गया, अफगानिस्तान ने गेंदबाजी और बल्लेबाजी में दमदार प्रदर्शन किया और मजबूत बांग्ला की टीम को 25 रन से हरा दिया। अफगानिस्तान ने एक सौ पैंसठ रन बनाए थे, उसका पीछा करते हुए बांग्लादेश की टीम एक सौ उनतालीस रन पर सिमट गई। इस मैच में अफगानिस्तान के स्पिन गेंदबाज मुजीबुर रहमान ने शानदार गेंदबाजी की और मैच को अपनी ओर मोड़ दिया। भारत के बैडमिंटन खिलाड़ी सौरभ वर्मा, जो मध्य प्रदेश और धार जिले के रहने वाले हैं, रविवार को वियतनाम ओपन का खिताब जीत गए। फाइनल में सौरभ ने चीन के फेई जियोंग सुन को 21-12, 17-21, 21-14 से हरा दिया। यह मैच बहत्तर मिनट तक चला। दूसरी ओर भारत के उभरते शटलर लक्ष्य सेन ने शनिवार को उलटफेर करते हुए बेल्जियम इंटरनेशनल खिताब जीत गए। लक्ष्य ने डेनमार्क के खिलाड़ी विक्टर स्वेंडसन की मात देने में सफल रहे। विश्व चैंपियनशिप का खिताब जीतकर इतिहास रचने वाली भारत की बैडमिंटन स्टार खिलाड़ी पीवी सिंधु की निगाहें अब China Open World Tour Super 1000 tournament में होंगी और उनका प्रयास इस टूर्नामेंट को भी जीतने का रहेगा। भारत को उनसे काफी आशाएं हैं। वर्ल्ड नंबर पांच पीवी सिंधु ने विश्व चैंपियनशिप में पिछले माह स्वर्ण पदक जीता था। साइना नेहवाल भी इस प्रतियोगिता में शामिल हैं। उनकी टक्कर थाईलैंड की शटलर वुसानन से होगी।
बेल्जियम की पूर्व नंबर एक टेनिस खिलाड़ी किम क्लिस्टर्स 2020 में कोर्ट में फिर वापसी कर रही हैं। उन्होंने 2007 और 2012 में दो बार खेल से संन्यास ले लिया था। उनके नाम चार ग्रैंड स्लैम के खिताब हैं। 36 वर्ष की किम ने कहा कि मैं अब अपने आप को युवा महसूस कर रही हूँ। किम तीन बच्चों की मां भी हैं। वो आठ साल बाद कोर्ट में वापसी करेंगी। वो अगले सीजन में खेलने के लिए तैयारी में जुट गई हैं। भारतीय एथलीट दुती चंद को वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप के लिए भारतीय टीम में शामिल कर लिया गया है। 100 मीटर की फर्राटा athlete Dutee Chand world championship के लिए क्वालिफिकेशन मार्क ग्यारह दशमलव दो चार सेकंड तक नहीं पहुंच पाई थी, लेकिन दुती चंद को आईएएएफ के आमंत्रण पर एएफआई ने स्वीकार कर लिया। वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप 27 सितंबर से 6 अक्टूबर तक दोहा में खेली जाएगी। भारत और इंग्लैंड के बीच पांच मैचों की श्रृंखला 27 सितंबर से 4 अक्टूबर तक इंग्लैंड में खेली जाएगी। हॉकी इंडिया ने शुक्रवार को इंग्लैंड दौरे पर जाने वाली भारतीय महिला टीम की घोषणा कर दी। टीम की फॉरवर्ड खिलाड़ी रानी रामपाल को कप्तान बनाया गया है। गोलकीपर सविता को भी उपकप्तान की जिम्मेदारी सौंपी गई है। वर्ल्ड रेसलिंग चैंपियनशिप की शुरुआत कजाकिस्तान में शनिवार से हो गई है। इस चैंपियनशिप में भारत के 30 पहलवान भाग लेंगे। यह ओलंपिक क्वालिफायर टूर्नामेंट है। भारत के दो बार के ओलंपिक मेडलिस्ट सुशील कुमार और वर्ल्ड नंबर एक बजरंग पूनिया से भारत को काफी आशाएं हैं। सुशील नौ वर्ष के बाद वर्ल्ड चैंपियनशिप के वापसी कर रहे हैं। भारत को चैंपियनशिप में एकमात्र गोल्ड सुशील कुमार ने नौ साल पहले मॉस्को में दिलाया था। ब्राजीलियन टेनिस खिलाड़ी डिएगो माटोस पर फिक्सिंग मामले के कारण आजीवन बैन लगाया गया है। उनके ऊपर लगभग 90 लाख रुपए का जुर्माना भी लगा। 31 वर्ष के माटोस ने 2018 में ब्राजील, श्रीलंका, इक्वाडोर, पुर्तगाल और स्पेन में खेले गए आईटीएफ टूर्नामेंट में जानबूझकर खराब खेल दिखाया था। इंग्लैंड के पूर्व क्रिकेटर एंड्रयू स्ट्रॉस और जेफरी बाइकॉट को देश के प्रतिष्ठित सम्मान नाइटहुड से सम्मानित किया गया है। इस सम्मान के बाद दोनों सर कहलाएंगे। बाइकॉट ने टेस्ट में 8114 रन बनाए, उन्होंने 36 वनडे भी खेले। वहीं स्ट्रॉस ने 100 टेस्ट में सात रन बनाए और उन्होंने 127 वनडे और चार टी भी खेले हैं। बेंगलुरु के पंकज अडवाणी ने बाईसवीं बार विश्व बिलियर्ड्स खिताब अपने नाम कर लिया है। चौंतीस साल के अडवाणी का पिछले छह साल में यह पांचवा खिताब है। फाइनल में अडवाणी ने पिछले साल की तरह स्थानीय दावेदार नेम थ्वाय को छह दो से शिकस्त दी। स्पेन ने अर्जेंटीना को पंचानवे पचहत्तर से फाइनल में हराकर बास्केटबॉल विश्व कप जीत लिया है। स्पेन की टीम पूरे टाइम तक अर्जेंटीना टीम पर हावी रही और दूसरी बार अंतर्राष्ट्रीय बास्केटबॉल का सबसे बड़ा खिताब जीतने में सफल रही। तीन बार के ऑल स्टार खिलाड़ी मार्क गैसोल इस दौरान एक ही साल में एनबीए खिताब और विश्व कप जीतने वाले केवल दूसरे खिलाड़ी बन गए।
भारतीय एथलीट मयंक वैद ने वर्ल्ड की सबसे कठिन रेस एडू रोमन ट्रायथलॉन को रिकॉर्ड समय 50 घंटे 24 मिनट में जीत लिया। उन्होंने इस रिकॉर्ड को दो घंटे छह मिनट के मार्जिन से तोड़ने में सफल रहे। मयंक वैद यह रेस जीतने वाले एशिया के पहले और दुनिया के चवालीसवें एथलीट बन गए हैं। ये थी आज की इस अंक में खेल की सुर्खियां। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।
साप्ताहिक खेल समीक्षा के साथ ही आज की खेल पत्रिका अब यहीं संपन्न होती है। आपको हमारा कार्यक्रम कैसा लगा हमें पत्रों के माध्यम से जरूर सूचित करें। हमारा पता है कार्यक्रम खेल पत्रिका द्वारा केंद्र निदेशक आकाशवाणी श्यामला हिल्स भोपाल, पिन चार छः दो शून्य शून्य दो। तो साथियों, आज के अंक में बस इतना ही। अगले अंक में फिर होगी मुलाकात इसी दिन इसी समय। तब तक के लिए खेल पत्रिका की पूरी टीम के साथ मुझे यानी प्रीति छड़ीदार को दीजिए इजाजत। नमस्कार।